मधिप्रदेश में SDM से सवाल पूछने पर पत्रकार की पिटाई वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल सिंग रॉली जिले के चितरंगी SDM निलेश शर्मा एक बार फिर से विवादों में आ गए है मामला तपका है जब चितरंगी शेक्तर के डाला गाओं में एक धरने प्रदरशन के दोरान यूट्यूबर पत्रकार शिवम मिश्रा ग्रामिडों से सवाल पूछने लगे तो SDM ने कहा कि सवाल पूछना ही है तो मुझसे पूछो बस फिर क्या था पत्रकार ने जैसे ही सवाल पूछना चालू किया तो आरोप लगाया कि SDM इसे अपनी तोहिन समझ बैठे और पत्रकार को धक्का दे दिया आरोप है कि इतना होते ही SDM के समर्थकों ने उस पत्रकार के साथ जम कर मारपीट कर दी इस पूरे मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है बताया जा रहा है कि ये घटना बीते दिन बुधवार की है आईए बताते हैं यूजर्स का इस पर क्या कहना है पत्रकार अनुराग द्वारी ने मामले की जानकारी देते हुए कहा पत्रकार सुरक्षा कानुन तो छोड़िये आपके अधिकारी इस तरह से पत्रकारों के साथ मारपीट करेंगे तो उन्हें शासन से पहले सुरक्षा दिनवा दे इस पत्रकार ने किसानों के धरने के साथ SDM साहब से सवाल क्या पूछ लिया वो इसे तोहिन समझ बैठे सिंग रॉली का मामला है ट्विटर यूजर अमित कुमार ने कहा मैं एक कलेक्टर साहब की बहुत इज़त करता हूँ क्यूंकि वो बहुत महनत से बने होते हैं फूप पढ़ाई करनी पढ़ती है पर माफ करिये इस प्रकार से व्यवहार मत करिये पद के प्रती घ्रिणा मत पैदा करिये ये कलेक्टर महोदे के लिए है एक और यूजर राकिश कुमार मिश्रा कहते है कि SDM सहाब को इतना ही बुरा लगता है सवालों का जवाब देने में तो नौकरी छोड़कर घर क्यों नहीं बैट जाते हमारे टेक्स से इनका घर चलता है और हम पर ही रौफ दिखाते हैं वहीं अभिशेक गुपता ने कहा सभिता की बात कर रहे थे खुदी बत्तमीजी से पेश आए गजब है SDM सहाब का पत्रकार के साथ इस तरह के व्यभार को आप किस तरह से देखते हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में अपनी रायस जरूर दे हमारी चैनल को सब्सक्राइब करे वीडियो को लाइक और शियर करे बाल आइकन बटन जरूर प्रेस करे ताकि देश प्रदेश से जुड़ी हर अपडेट आप तक पहुँशती रहे